हेलो एवरिवन, वेलकॉम अगेन इन लर्न विद दिर्टेमन, हम आज स्टार्ट कर रहे हैं क्लास 7, चैप्टर नमबर 1, तो अभी तक जो इस क्लास 6 है वो आपकी कम्प्रीट हो चुकी है, क्लास 7 पे हम चल रहे हैं और बहुत जल्दी है हम इसको भी कम्प्रीट कर देंगी तो चलिए बिना देरी के इसको स्टार्ट करते हैं, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि प्लीज इसको शेयर कीजे, लाइक कीजे और सब्सक्राइब भी कीजे, हो सके तो, है ना, चलिए स्टार्ट करते हैं, प्रित्वी का वह मंडल जहां जीवन पाया जाता है, क्या क जल मंडल कहलाएगा, और धरातल से उपर जो वायू वाला भाग है, वो क्या कहलाता है, वायू मंडल कहलाता है, और इन तीनों के संपर्क में आने से क्या बनता है, जैव मंडल बनता है, है ना, तो तीनों, आचा एक बात और, क्या प्रित्वी के संपूर्ण भाग में, क् प्रित्वी पर हर एक जगह पर जीवन है नहीं है विल्कुल नहीं है जैसे कि ध्रुविय छेत्र हैं जो बहुत ज्यादा मरुस्तेले हैं जहां पर वनस्पति भी नहीं होती है वहां कोई जीव भी नहीं पाया जाता है तो वहां पर जीवन थोड़ी है नहीं है न क्यों भाग जयवंदल में नहीं आया जाता है, कुछ हिसा ही इसका जयवंदल माना जाता है, चलिए, next question देखते हैं, जैविक तथा एजैविक परियावरण के पारसपरिक संबंदों को क्या कहते हैं? तो बताईए क्या कहते हैं, इसको कहते हैं पाली तंत्र, इसको क्या कहा जाता है, पाली तंत्र कहा जाता है, नेक कुशन देखते हैं, खादर शंखला क्या है, खादर शंखला क्या है, पारिस्थितिक तंत्र में जीवों की परस पर भुज्य निर्भरता परदर्शित करते है पारस्थितिक तंत्र में जीवों की परस पर भुझे निर्भरता परद्शित करते हैं, इसका मतलब क्या हुआ? इसका चलो एक डाइग्राम से देखते हैं, इसको खादर संक्रा का एक छोटा सा डाइग्राम है, इसमें क्या है? यह आपका सूर्य है, यह आपका जल है, यह इ इनको उत्पादक कहा जाता है, और उत्पादक प्रात्मी को भुगता जो समानते साकारी होते हैं, जिसे खरगोस हो गए, हिरन हो गए, की पतंग्य हो गए, जो इनको खाने वाले क्या होते हैं? सरवाहरी होते हैं, और साथ में वो क्या होते हैं? उस साकारी का भी कई बार क करते हैं तो वो दित्यक को भूगता हो गए जो इनको खा जाते हैं वो क्या हो गए दित्यक को भूगता हो गए जो पूंता मासारी होते हैं और जब ये इनके खत्म हो जाते हैं मर जाते हैं तो इनका सरीर वापिस मिटी में तबदील होकर अपगटों में चेंज हो जाता है औ इसको क्या कहा जाता है? परवत किसे कहते हैं? तो देख़ें हर चीज की परिवासा होती ही अधिक उंचे होते हैं जो परवत का जो नीचे भाग होता है वो चोड़ा होता है उपर की तरफ क्या होते हैं, सक्रे होते हैं, सक्रे बाग को क्या कहते हैं, परवत की चोटी कहा जाता है, ठीक है, और जैसे कि Mount Everest क्या है, एक परवत का चोटी ही तो है, जो सबसे उची परवत चोटी 8888 मीटर उची है, यह नगा, नेक कोशन देखते हैं, प्रिसांत महा सागर में इस्थित, मौना की परवत समुद्र तली से कितना उचा है, तो कितना उचा है, 10205 मीटर, अधिकान से जो इसका भाग है, वो जल मगन है, मैक्जिम जो इस पहाड मौना की पहाड है, जिसका जो अधिकान से है, वो जल मगन है, अच्छा, इसमें एक जो चीज और है, वो भी आप धान से देखेगा, यहाँ पर कहा गया है, समुद्र तली, समुद्र तली का मतलब, जो उसका बॉटम हिस्था है, जो उसका निचला से हम उसकी उचाई नापने है, तो वो 8,848 मीटर पड़ती है, लेकिन यह कहां से नापा गया है, समुद्र तली से नापा गया है, तली और तल में कन्फ्यूज मत हुएगा, तो यह कहां से नापा गया है, समुद्र तली से नापा गया है, और इसका मैक्जिम हिस्था, परवत का पवन मुखी भाग किसे कहा जाता है तो देखिए इसके पहली बात तो अगर इसको नॉर्मल बात करें तो परवत के जिस तरफ बादल वर्षा करते हैं एक्चुल में क्या होता है परवत के दोनों साइड में देखा जाए तो हमेशा ऐसा नहीं होता है कि एक जैसी बारिस होती है एक हिस्से में ज्यादा बारिस होती है और दूसी हिस्से में कम होती है चलो इसको एक डाइग्राम से देखते है यह जो आपके पास डाइग्राम है इसमें दिखाया जा रहा है इस साइड का है जो हिस्सा है इस साइड से बादल आ रहे है ठीक है वो इससे ट व्रिवाग आपको पता है परवत जितनी ज्यादा उच्छे होंगे उतनी थंडे भी होता चला जाता है, तो बादल के असंगनित होके थंडे होके तुरनित वर्षा कर बैठते हैं, तो आगे जाए ही नहीं पाते, तो आगे नहीं जा पाएंगे तो क्या होगा, तो उस दूस उसी साइड का जो हिस्सा है व्रिष्टी छाया प्रदेश जिसको कहा जाता है क्या कहा जाता है पवन विमुखी ढाल भी कहा जाता है यहां पर क्या होता है वर्षा कम होगी और पवन मुखी ढाल पर क्या होगी ज्यादा होगी तो इस चीज को आपको समझना होगा तो परवत ये जो छेत्र होता है वो भी, क्या होता है, वो बादल से वर्षा करने में बहुत सायक होते हैं और कैसे होते हैं वो इस डाइग्राम से आप समझ सकते हैं, चलिए ने एक क्योशन देखते हैं, हिमाले में गदी, बकरवाल और भोटिया जन जाती हैं, किस मौसम में आती हैं, तो किस मौसम में आती हैं ये ये आती हैं गर्मियों में क्यों कि ये जो जातियां होती हैं ये मौसम प्रवासी जातियां होती हैं तो हिमाले में उसक्त बहुत ज्यादा ठेंड पड़ रही होती है और इनका मुख्य कारे क्या होता है देखिए जो परवती शेत रोते हैं उसम मौसमी प्रवासी जाती है। गर्मियों में हिमाले शेत्रों में होती हैं और सर्दियों में ये कहां चली जाती हैं गाटियों में पलायन कर जाती हैं तो ये क्या कहलाती हैं इनका कोशन कई बार आ भी चुका है तो गदी बकरवार और भोटिया क्या हैं ये मौसमी प्रवासी जाती हैं ठीक है नेक कोशन कम ढाल वाले उंचे वे चोड़े छेत्र जो समतल होते हैं क्या कहलाते हैं क्या कहलाते हैं तो हम सभी जानते हैं क्या कहलाते हैं वो पठार कहलाते हैं क्या कहलाएंगे वो पठार कहलाते हैं चरिए देखतें आचा इसमें क्या होता है निमने जो पठार होते हैं वो क्या है किर्सी के काम भी आते हैं और जो उचे पठार हैं जैसे आपका तिबबत का पठार है वो तो बरफीला पठार है वहां किर्सी तो संभवी नहीं और जो निमने पठारों में जहां किर्सी के जाती है उसका कोई उधार्ण अगर भारत में तक उचे हो सकते हैं और पठारों में खनिज जैसे लोहा हो गया कोईला हो गया यह बहुत ज़्यादा अधिक मात्रा में पाए जाते हैं चलिए नहीं कुर्शन देखिए समुद्र तल से 300 मीटर से कम और समतल भूबाग क्या कहलाते हैं समुद्र तल से 300 मीटर से कम और समतल भूबाग क्या कहलाते हैं क्या कहलाते हैं मैदान कहलाते हैं और मैदान किते प्रकार के होते हैं आपको पता है मैदान किते प्रकार के होते हैं मैदान होते हैं दो प्रकार के तटिये मैदान और आंत्रिक मैदान तटीय मैदान क्या होते हैं? जो समुद्र के किनारे पाए जाते हैं समुद्र के किनारे जो इस्थल बाग होता है वो क्या कहलाएगा? तटीय मैदान कहलाता है और आंत्रिक मैदान क्या होता है? नदियों द्वारा जो मिट्टी जो निक्षे बनता है, जो मैदान, वो क्या कहलाएगा? अंत्रिक मैदान कहलाएगा. चलिए, next question देखिए. सदावाहिनी या नित्यवाहिनी नदियां किसे कहा जाता है? सदावाहिनी नदियां किसे कहा जाता है? तो वर्स परियंते जो भी होती है, जैसे अपनी राजसान की लोणी नदि है, वो क्या होती है? केल वर्सा के समय बैती है, तो वो क्या कहलाएगी? मौसमी नदि कहलाएगी. ठीक है? चलिए, next question देखिए. नदी बेसिन किसे कहा जाता है? देखिए, नदी बेसिन बहुत बार आता है, लेकिन हम लो का बैसिन कहलाएगा, इसको एक exampleसे समझते हैं, गंगा नदि है, ठीक है? गंगा नदि जहाँ से स्टार्ट हो रही है, उद गम हो जहां से हो रहा है, जहां तक बह रही है, उसके बीच में साह gleich नदिया भी मिल रही है, सॉन मिल रही है यमना मिल रही है, तो अब सौन का जो basin कहलाएगा तो इसतल का वहभूबाँ जहां मुख्य नदी यानि गंगा और उसकी साहिक नदी जैसे यमना हो गई, सौन हो गई, या न, चंबल हो गई ये सब क्या हैं, उसकी साहिक नदी बहती हैं मुख्य नदी का basin कहलाता है ठीक है चली next question देखिए समुद्र किनारे इस्थल भाग को क्या कहा जाता है समुद्र किनारे इस्थल भाग को क्या कहा जाता है देखिए हम सभी जानते हैं इसको क्या कहते है तट कहते है लेकिन पारिभासिक तोर पे इसको जानना जरूरी था इसलिए मैंने इस question के अट किया है ज्यक्ति विस्व का सबसे बड़ा नदी इस्थित द्रीप का नाम क्या है यह question भी बहुत बार repeat हो चुका है इस चीज का ध्यान गिएगा जिसका नाम है मांचुली और ये कहां पर है ब्रहमपुत्र नदी में मांजली जो दीप है वो कहां पर इस्थित है ब्रह्मपुत्र नदी के अंदर इस्थित है और यह SSC में भी आया है तो इस चीज को आप हलके से मत लिजेगा यह बहुत रिपीट होता है इसको अच्छे से याद रखेगा नेक कोशन देखिए दीप वे प्राय दीप में क्या अंतर है तो हम सभी जानते हैं जैसा की दीप क्या होता है दीप चार ओर से जल से गिरा होता है जबकि प्राय दीप जल से तीन ओर से जल से गिरा होता है तो दीप जैसे की आपका लक्षे दीप हो गया अंडवाननी को बार यह क्या है आपके दीप है और भारत क्या है प्राइदीप है क्यों तो तीन तरफ से जल से गिरा हुआ है तो आप समझ गए होंगे दीप और प्राइदीप में क्या अंतर होता है तो इसी के साथ आपका यह चैप्टर होता है समाब प्लास सैवन का चैप्टर नमबर त्री और इससे पहले कि मैं इन questions को start करूँ कि प्रशान्त महाजागर की जो safe है वो त्रबुजाकार बताई है RBSC के अंदर और NCRT के अंदर उसी को व्रताकार बताया गया है तो क्या होता है बच्चों की जब exam paper बना जाते हैं तो authentic books से ही बनाए जाते हैं और जब इस type की problems होती है तो जैसे कोई state level का exam है वहाँ मान लीजे दोनों option आपके पास आगया व्रताकार भी आगया और त्रबुजाकार भी आगया और आपको state level का exam दे रहे राइस्थान का कोई exam दे रहे तो वहाँ पर वही सही माना जाएगा ज खुड़ा सा ध्यान रखना होगा तो जब हम read की और पट्वार जैसी papers की preparation कर रहें तो definitely राइस्थान की books को ही ज्यादा follow करेंगे तो RBSC की books के हिसाब से तो प्रसांत महाजागर की जो safe है वो कैसी है वो है त्रबुजाकार तो आपको त्रबुजाकार पर ही क्लिक करना है इस बात का ध्यान रखेगा center level का exam, NCRT की books, state level का exam देना है तो state level की books है ना इस चीज़ को बिल्कुल भी confuse मत हुईएगा चलिए start करते हैं बिना देरी के first question है आपका जीवों द्वारा छोड़ी गई carbon dioxide पेड पौधों द्वारा किस कारे हितू उप्यों की जाती है जीवों द्वारा छोड़ी गई carbon dioxide पेड़ों पेड़ पौधों द्वारा किस कारे हितू उप्यों की जाती है बोजन बनाने के लिए जो पेड़ पौध है carbon dioxide का यूज़ करते हैं और उसके अपना भोजन बनाते हैं सूरे की energy के द्वारा है ना फोटो संथेसिज जी सकते हैं पिर्च्वी के औस्तन तापमान में विद्धी क्या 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 लाती है तो क्या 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 लाती है global warming या human डिलियत अपन है ना और यह क्यों होती है greenhouse gases की वाज़े से greenhouse gases का सबसे main example क्या है CO2 है ना carbon dioxide oxide इसकी वैजरे से 5 जलोबल ऐर्मिंग क्रियेठ होती है Cuin और सबसे जादा कौन सी है nitrogen है nitrogen कितनी है 78.08% यारी 78.08% जो है nitrogen है, तीसे रिंबर पर औरगन है, जो 0.93% है, 0.93% है, और carbon dioxide कितनी है, मात्र 0.03% है, और बाकी सारी चीजें कितनी है, 0.01% तो देखें, वायू मंडल में, तीन में जो घटक होते हैं, जिससे वायू मंडल बनता है, मुश्ट लिख तीन चीजें होते हैं, एक gas यह होती है, gas का आपने यहाँ पर देखा, दूसरा होती है, जल वास, वाटर वैपर, और तीसे क्या होते हैं, धूल कंड, जो धूल के कंड होते हैं, है न, sand particles जो होते हैं, वो, तो यह तीन चीजें ही होती हैं, जो कि हमारे वाईव मंडल को हमें इतना बड़ा दिखाती हैं, तो चलिए, जब आपने gas का अपने परतिसाद देखा, चलिए, next question देखते हैं, वाईव में इस्थित वास पर रूपी जल को क्या कहा जाता है, परकास प्रकरनीन का कारण वाईव मंडल का कौन सा घटक है, तो देखे औ, प्रकास प्रकरनीन का कैसे होता है, धूल कण़ों से, क्योंकि प्रकास किसे टकराएगा, gas के particles तो बहुत छोटे होते हैं, तो किसे, जो sand particles हैं, जो धूल कण़ है, उन से टकराकर, प्रिकास इधा उधर होता है, जिससे कि क्या होता है, उसके जो हमें आकास का जो कलर दिखाई देता है, कैसा दिखाई देता है, नीला दिखाई देता है दिन में, सूरेद और सूरेद के समय जो लाली में दिखाई देती है, वो सब क्या है, प्रिक्रिड नंके के वज़े से ह होता है यह न और वो किसकी वाज़े से होता है धूलकणों की वज़े से होता है शली नेक क्रूशें देखने हैं पृत्वी के वायू मंडल को उचाई की और बढ़ते हुए तापमान के आधार पर कितने पर्तों में विभाजित किया जाता है तो हम सभी जानते हैं पांच पर किलोमेटर तक बताया गया है दूसा समताप मंडल है जो 50 किलोमेटर तक बताया गया है मद्य मंडल 80 किलोमेटर तक आयन मंडल 400 किलोमेटर तक और बही मंडल उसके आगए हैं अब छोब मंडल में जितनी जो मौसमी गतविदिया होती हैं जैसे आपकी वर्सा हो गई ओला व परकार की कोई मौसमी गतिविदी नहीं होती है तो इसको सांत मंडल भी कहा जाता है क्या कहा जाता है सांत मंडल भी कहा जाता है और यह आपका समताप मंडल है यहां देखिए इसमें एरोपलेन की फोटो दिखाई हुई है ना आपके एरोपलेन की फोटो दिखाई हुई है तो इसका मतलब क्या है, यह समताप मंडल है, यहाँ पर किसी प्रकार की मौसमी गतिविदिया ना होनी के करण, यहां पर जो airoplane वगरा है वो आसानी से उड़ पाते हैं तो इस वेजिए समताप मंडल में ही airoplane वगरा जो है वो गति करते हैं चलते हैं ठीक है उसके आगे आप जब देखते हैं और जिसकी 50 km की जो सीमा है इसको क्या बोलते हैं समताप सीमा बोलेंगे है ना फिर मध्य मंडल आ जाता है मध्य मंडल में क्या होता है जो उलका पिंड आते हैं आपके जो बहार से जो पार्टिकल्स आते हैं वो क्या होते हैं जो जलते हैं जलते हुए तारे दिखाई देते हैं आपको तो वो कहां दिखाई देते हैं, वो इस मद्य मंदल में ही जलते हैं, है नो, इसके आगे आता है आपका आइन मंदल, आइन मंदल बहुत important होता है हमारे communication के लिए, हमारे संचार साधनों के लिए, क्योंकि ये आइन मंदल है, है नो, तो यहाँ पर संचार मध्यम के लिए जादतर मातर में पाई जाती हैं, तो आपने देखा कि ये मंदल, जो है, हर एक मंदल अपनी एक importance भी रखता है, चलिए, next question देखते हैं, किसी इस्थान विशेज की मौसमी दसाओं के दीर्ग काली नौसत को क्या कहा जाता है, किसी इस्थान विशेज की मौसमी दसाओं के दीर्ग काली नौसत को क्या का जाता है, कोई मौसम है कि कहीं पर कोई मौसम चल रहा है, वो एक लंबे समय तक वो मौसम अपना प्रभाव दिखाता है, वह इस टाइम में ये मौसम हो रहा है, उसके ये प्रभाव प्रभाव पर रहा है, तो वो क्या कहलाएगा, वो उसकी उचाई पर एक centigrade तापन कम हो जाता है, यानि हम नीचे से अगर उपर की बढ़ें, तो कितने मीटर के बाद या कितने उचाई के बाद एक centigrade temperature कम हो जाएगा, और जैसे जैसे इतना बढ़े फिर एक centigrade कम हो गया, फिर एक centigrade लगबग कम हो गया, तो ऐसा कब होता है, कितनी temperature कम होता चला जाता है ठीक है और दूसरी बास देखिए तापमान की इकाई आपको देखो common बाते हैं आपको पता होने चीए तापमान की इकाई क्या है centigrade या Fahrenheit में हम इसको नापते हैं और मापने का ये अंत्र क्या है तापमाप या थर्मामीटर है ठीक है और जो सूरे से दिन में पिर्थवी जो है लगू तरंगों के रूप में उर्जा प्राप्त करती है और रात्री में दीरगे तरंगों के रूप में भी करण हो जाता है इसक टापमानं का संतुलन बना रहता है नाक कोशन देखिए धराताल पर एक वर्ग सेंटीमीटर पर वायूद के लगभग कितना भार पड़ता है तो देखिए एक वर्ग सेंटीमीटर पर लगभग एक किलो वजन यह जो वायू मंदल हो देता है तो अब सूचिए कि हमारी सरी पर कितना वजन पढ़ रहा है, लेकिन हमें महसूस नहीं होता, क्योंकि हम उसके आदी हो चुके हैं, हमारा सरीर भी प्रिटिकरिया करके उतने ही वजन डालता है, तो सरीर मिंटेन रहता है, चलिए, सरवादिक वायूदाब होता है, वो कहां पर होता है, वो समुद्र तल पर होता है, वायू मंडल में इस्थित वायू की पर्तों दारा लग रहे ही दवाब को क्या का जाता है, वायू दाब कहते हैं, और जैसे जैसे हम इसमें उंचाई की तरफ बढ़ते हैं, जितना उपर बढ़ते जाएंगे, वैसे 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 वायू कम होती चली जाएगी, और और वायू कम होगी तो वायू का दवाब भी कम हो जाएगा है ना तो वायू मेंडल में उच्चाई के साथ वायू दाब भी कम हो जाता है next question दिखिए अधिक तापमान वाले छेत्रों में वायू गर्म होकर उपर उठ जाती है जब जैसे कि आपका एक कटोरा है, उसमें कुछ पानी है, अब उस पानी को आप निकाल देंगे, क्यों निकलेगा, जैसे ही आप उसको गरम करेंगे, भास बनके वो तो उड़ गया, तो अब वो खाली हो गया, अब आसपास की जो चीजें हैं, वो उसमें भढ़ने के लिए तेयार हो गया, तो यही होता है हमारे किसके साथ, भाई मेंडल के साथ, तो जैसे जहां पर गरम हो गया, तेमपरेचर जादा हो गया, तो वहां की भाईयो क्या हल्की होनी के वैज благодар की वैसरे उपर उड़ जाती है, और जो फिर आसपास की जगये हैं, नहीं भ、 वहां पर दवाब ज़्यादा होता है तो वो उसको भढ़ने के लिए चारो तरफ से उसके तरफ चल देती हैं और इसी से क्या होता है इसी से आपके आंदी तुफान या फिर हवाएं चलती है क्योंकि जो हवा होती है आपके वो कैसे बहती है हमेशा उच वायुदाब से निम्न वायुदाब की तरफ बहती है और इसको हम क्या कहते हैं, पवन भी कहते हैं, ये एक परिभासा भी है, कि उच्छ वायुदाब से निम्न वायुदाब की और गतिसील वायुदाब को क्या कहा जाता है, पवन कहा जाता है, ये question side इसमें आएगा भी, तो इसके विपरीत अगर ऐसा ठंडे स्थान पर वायु उच्छ दाब बनाती है, ये भी आपको पता है, जैसे जैसे जितना ज़्यादा ठंडा होगा उच्छ वायुदाब होगा, क्यों कि वायुदाब मापने के यंतर का क्या नाम है, क्या कहते हैं वायुदाब मापने को, बैरोमीटर, या वायुदाब मापी, कहां दिखा होग आपने कभी आपने जब आपके पहिये वीकल का जो आपका पहिया है उसको कभी आपने देखा है उसकी हवा ना आपते हैं तो कैसे ना आपते हैं वो क्या है वो बैरोमीटर का ही एक चोटा सा हिस्सा है वो बैरोमीटर का ही एक टाइप है चले नेक कोशन देखिए और इसको ह वायू की गती बताने वले यंत्र को क्या कहा जाता है? क्या कहा जाता है एनीनोमीटर, इससे क्या पता चलता है कि वायू कित्ती देजी से गती कर रही है, ठीक है? चलिए, next question देखी भावन जो होती है जहां से आती है उसको वहीं का नाम दे देते हैं जैसे पश्चिम से आ रही है तो पश्चिम इपवने कह दिया, परवत से आ रही है तो परवत समीर कह दिया, घाटी से आ रही है तो घाटी समीर कह दिया, समुद्र से आ रही है तो समुद्र समीर कह दिया, इस्थल से आ रही है तो इस्थल समीर कह दिया, तो यह जिस एक common sense व होती है इस्थाई सामाइक या मौसमी जिसे कहते हैं और इस्थानिय ठीक है तो इस्थाई सामाइक जिसे मौसमी भी कहते हैं और तीसरी होती है इस्थानिय ठीक है तो आपके पास तीन प्रकार की पावने होती है एक कोशन देखें इस्थाई पावने कितनी प्रकार की होती है आपने देखा तीन प्रकार की पवने है तो इसमें जो इस्थाई पवने है उनके भी कितने प्रकार है उनके भी तीन प्रकार है एक व्यापारिक होती है एक पच्छवा होती है और एक इस्थानिय इस्थाई पवने होती है व्यापारिक इस्थाई पवने पच्छवा इस्थ वायुदाब होता है क्यों होता है क्योंकि देखे यहां पर सबसे ज्यादा ठंडा इस्थान है तो ज्यादा ठंडा का मतलब वायु भी ठंडी होगी और वायु ठंडी तो संगनित होगी तो वायुदाब भी ज्यादा होगा है ना और इसी तरह उश्ण कटी मंद की बात करें तो यहां क्या होगा वायुदाब बहुत जादा गर्मी के वज़े से नियूंतम वायुदाब होगा तो यहां पर क्या होगा वायुदाब कहां से कहां की तरफ आता है उच वायुदाब से निम्न वायुदाब की तरफ आता है तो इस वज़े से क्या होता है पवने हमेशा फ़फने कैसी होती हैं ये मैं इस्थाई होती है इस्थाई फवने होती है जो पच्छवा पवने आपरिक पवने है न और ये दुघिया पर चली नेक्स देखते हैं तकिये प्रदेशों में चलने वाली इस्थल समीर वे समुद्र समीर किस प्रकार की पवनों के उधारन है तकिये प्रदेशों में चलने वाली इस्थल समीर और समुद्र समीर किस प्रकार की पवनों के उधारन है तो देखिए कैसे उधारन है यह मौसमी या सामाईक पवने जो समय के अनुसार चलें वो क्या कहलाती है सामाईक या मौसमी पवने कहलाती है और इनको डाइग्राम से आप देख सकते हैं जल समीर क्या होता है मैंने बोला था कि जल से अगर हवा आए तो जल समीर और स्थल से ह तो देखे क्या होता है जब दिन का समय होता है तो यहां पर क्या होती है थंडी समुद्र ठंडा हो चुका होता है और यह गरम होता है क्योंकि यह बहुत जल्दी गर्म भी हो जाता है बहुत जल्दी ठंडा भी होगा पानी बहुत जल्दी गरम नहीं होता है तो बहुत में जल्दी गरम की कुछ सब्सक्राइब और इसके विपरीन के श्टल समय क्या होता है रात की समय क्या होता हें हो जाता है अब क्या उसको ठंडा होने में वक्त लगता है पानी के और इस्थल जो होता है वो तुरह ठंडा भी हो जाता है तो ऐसी स्थिति में क्या होगा पवने कैसे चलीगी समुद्र में हावा गरम होनी की वज़से उपर उड़ जाएगी और वहां पे निम्नवाय से उदभ हो जाएगा तो क्या होगा स्थल से पावने बैना चालू कर देंगी तो क्या हो जायगा स्थलसमीर बनना चालू हो जाता है और इधर जलसमीर तो यह कैसी है जो दिन और रात के हिसाब से शमिय के लगत से हिसलो चिनुक, फोहन और मिष्ट लेक किस प्रकार की पवनों के उधार्न हैं। यह इस्थानिय पव में हैं, क्योंकि यह इस्थान विशिस पर पहती हैं, तो इनको एक निशित नाम दिया हुआ है, डाइसान में लूक अप चलती है, गर्मियों के मौसम में चलती है, और यह निशित दिशा से आती हैं, तो इसको क्या कहेंगे, इस्थानिय पव में कहती है चली next देखे, वर्सा कितने प्रकार की होती है, वर्सा कितने प्रकार की होती है, तो वर्सा देखे, तीन प्रकार की होती है, समवेहनिये, परवतिये और चक्रवातिये वर्सा, ठीक है, समवेहनिये वर्सा क्या होती है, समवेहनिये वर्सा ये होती है, कि आपकी जो सूर्य कि जो प्रिक्रिया है वो क्या है संभेनिय वर्सा है जब यही बादल पर्वस से ठक्रा कर वर्सा करते हैं तो यह पर्वती वर्सा हो जाती है और चक्रवाती वर्सा यह चक्रवाती वर्सा होती है तो इस तरह के से तीन प्रिकार की वर्सा है अच्छा जो संभेनिय वर्सा होती विश्वति ये रेखा पर जो इस्थल भाधियें वहां पर सम्हेहनिय वर्सा बहुत ज़्यादा होती है। और जो उष्ण सितोष्ण कटी बंद के जो 30 चेत्र हैं वहां से 100-200 cm की वर्षा होती है और जब की विश्वत चेत्र में सबसे ज़्यादा वर्षा होती है तो 200 cm और इसी वज़े से क्या होता है यहां सरवादिक वर्षावनों का चेत्र भी है उष्ण कटी बंद मद्य चेत्र में और सितोष्ण की पूरी भाग में कम से कम जो भाग है वहां से 25-100 cm की वर्षा होती है चलिए देखी नेक्स देखी विश्वतिय चेत्र में होने वाली दैनिक वर्षा सामतर किस प्रकार की होती है देदो कि मैंने अभी बताया था सम्वहन है वर्षा सम्वहनी वर्षा क्या होती है ज्यादा गर्मी के वज़से वास पर जल्दी उठती है और समुद्र राच में ठंडा होने के वज़से वापर संगनी तो तो इस हिसे को देखे यह विश्वतिय चेत्र वाला हिस्सा है और यहां पर क्या है इस सबसे 200 cm तक की जो होती है वो कहां हो रही है वो इस चेत्र में ही सबसे ज़्यादा हो रही है क्यों हो रही है क्योंकि विश्वत रेख्या पर सबसे ऊश्ण मौसम रहता है दिन में और राच्रे में वही ठंडा हो जाता है तो यहां यह मानिए कि हर दिन तेक दिन सायकाल में वर्षा होती ही ह तो इसकी वज़े से यहां पर वर्षा का जो मौसम मुपता है वो बहुत ज्यादा होता है तो इस वज़े से क्या है यह वर्षन शेत्र है यह सब सरवादिक वर्षा शेत्र कहा होती है नहीं विश्वत यह रिखा के उपर चलिए नेक्स देखतें विष्व की औसत वार्सिक वर्षा कितनी है विष्व की औसत वार्सिक वर्षा कितनी है तो विष्व की जो औसत वार्सिक वर्षा है वो करेबन एक सु सत्रा सेंटीमीटर प्रती वर्षा होती है विष्व में औसत वार्सिक वर्षा क्या है एक सु सत्रा सेंटीमीटर प्रती दिते हैं, तो दीखे हमने अभी बात किये थी, तो मेगाले के जो खासी नदी है, वहां मौसिन राम और चेरा पुंजी जिनके बारे में आपने बहुत सुना होगा, तो मौसिन राम इस वक सबसे उपर हैं, यहां पर विसकी सबसे ज़्यादा बारिस होती है, इस कोशन को अब सरव से ऊपर आता है, उसको एक डायाग्राम में भी देख देखें, यहां देखें यह जो घ्रे कलर हैं, यहां दोसो सान्टीमेटर से अधिक वर्सा होती है, और यह होती है, यहां पर ऐसी स्थित्या बनती है, जिसकी वर्सा के नाएं और यहां पर जो है, जो नीले से दिखाया गया है यहां पर 50-100 cm होगी मर famine छेत्र में यह पलेट्ज के लदार्ट में अगर होती है तो वहां पर corner हीं इनवे हिमपात होता है तो यहां पर सबसे कणम होती है 50 cm से कम बरशा चक्रवाथ उष्ण कटिवंदिये चक्रवाथ और सितोष्ण कटिवंदिये चक्रवाथ इसमें आपको बहुत अच्छे से हमझनी होगी जो सितोष्ण कटिवंदिये चक्रवाथ होते हैं वो धीमे होते हैं कम नुक्सान देते हैं लेकिन जो उष्ण कटिवंदिये चेतर होत देखें उस्न कटी बन दिये चक्रवातों को ऐस्ट्रिलिया में क्या कहा जाता है ऐस्ट्रिलिया में विली विलीज कहा जाता है अन्य नामों को भी देख लीजें केरिवियन शागर या मेक्सिकों इस छेत्र में इसको टॉर्डनेट हो का जाता है। चीन और जापन में इस लिए कोई टाइफून भी कहते हैं। और USA में संग्तराष्ट अमेरिका में इसको क्या का जाता है। केरिका हैं। पर हमारे बंगाल की खाड़ी के शेत्र में इसको चकरवाथ कहते हैं। तो इन नामों को अप याद्रखेए गा। एग क्वेशन देखी। चक्रवाथ के केंदर में और परीधी में वायुदाब में क्या अंतर होता है? तो देखे चक्रवात का जो केंद्र का हिसा होता है इसमें वायुदाब बहुत निम्न होता है और परीदी पर उच्छ वायुदाब होता है ठीक है चक्रवात के केंद्र में वायुदाब निम्न होता है और परीदी पर उच्छ वायुदाब होता है और हवाएं केंद्र से पर प्रफ्छति है लेकिन फिर भी यहां पर उल्टा होता है और यहां पर क्या होता है केंद्र से परिदी की और हवाएँ चलती इस बात को आप याद अखेंगा, इसी के विप्रीद क्या होता है प्रती शक्रवात में क्या होता है प्रती शक्रवात में केंद्र में उच्वायुदाब होता है और इसके परीदिये भाग में निम्नवायुदाब होता है यह ना चलिए नेक्स देखे प्रती शक्रवात में दक्षिन गुलाद में किस प्रकार गुमता है प्रतिशक्रवाद दक्षिनी गुलारद में किसकार गुमता है देखिए प्रतिशक्रवाद अगर दक्षिनी गुलारद में बनता है तो वो एंटी क्लॉक्वाइज गुमता है यह घड़ी के विप्रीत दिसा में और उत्री गुलारद में जब यह बनता है तो यह खुमता है जो बले बनती है जो सर्कुलेट होती हवा प्रतिशक्रवात में वो कैसे बनती है उत्री गुलार्द में तो clockwise घुमता है और दक्ष्री गुलार्द में anticlockwise यह खुमता है तो यह था आपका अंतिम question class 7 का chapter number 3 जिसका topic है जल और बिना देरी के चलिए start करते हैं तो किस नदी के किनारे बसा हुआ है, चंबल के किनारे बसा हुआ है, इसी तरह आपका राइस्थान का टॉंक है, वो किस के किनारे है, बनास नदी के किनारे है, उदैपूर है, वो किस नदी के किनारे है, वो आयड नदी के किनारे बसा हुआ है, टॉंक किस के किनारे है, बना जो बड़े सहर होते हैं, जो महानगर होते हैं, वो सामाने तोर पर या तो किसी नदी के किनारे, या किसी महासागर के किनारे, या पिर छील के आसपास विक्सित होते हैं, क्योंकि जल स्रौतों के आसपास ही जो मानव बस्ती है, वो अच्छे से पनपाती है, तो चलिए देख इलाबाद जो गंगा युमना का संगम छेत्रे वहां पर बसा हुआ है इलाबाद कहा बसा हुआ है गंगा युमना की जो संगम छेत्रे वहां पर लंदन बहुत फेमस है जो वर्ल्ड फेमस है वो कहां पर है वो थेमस नदी के किनारे बसा हुआ है और थेमस नदी कहा है इंग तो इस चीज को आप याद रखेंगे, नेक कोश्चन देखिए, चेन नहीं किस महासागर के तड़ पर बसा हुआ है, तो हम सभी जानते हैं किस महासागर के तड़ पर है, हिंद महासागर के तड़ पर, देखिए और भी जो सेर हैं, जैसे मुंबई है, वो हिंद महासागर के है चीन की जो है है ना सिंगापूर प्रसांत माहचागर की तट पर यह यह भी सिंगापूर से है ना तो इन चीजों को आप बिल्कुल निशित रुप से याद रखेंगे चलिए ने कोशन देखते हैं पुसकर किस जील के किनारे पसा हुआ है देखे यह भी एक जल्च्रॉत ह है अच्छा और पुसकर किस जील के किनारे है पुसकर जील ही है ना चले और देखते हैं इसमें स्रेनगर कौन सी जील के किनारे बसा हुआ है डल जील के किनारे यह कोशन कई बार रिपीट भी हुआ है तो इस चीज का ध्यान रखेगा स्रेनगर कहां पर बसा हुआ है डल ज सील है नो चलिए ने कुषिन देखिए प्रती पर मौजूद जल का कितना प्रतीसत भाग पीने योगे है तो कितने प्रतीसत जो जल है वो पीने योगे है और उसमें भी सबसे बड़ी समझ्या यह है कि उसमें जो अधिकान से जो भाग है वो रुभों पर और पर रुवतां बर्फ के रूप में जमा रहता है, तो यानि वास्टिक रूप में थो बहुत कम जल हमारे पास अविलेबल होता है, और हमारे पार श्रौत क्या है, नदियां है, जीले है, बान, ताला, कुए, एनिकट, यह चीजी क्या हैं, यह हमारे लिए सोर्स का काम करते हैं, नएक कोशन देखिए, विश्व की सबसे खारे पानी की जील कौन से है, विश्व की सबसे खारे पानी की जील कौन सी है, सबसे ज्यादा खारा पानी कौन सी जील में पाया जाता है, वान जील में, जो तुर्की में है, वान जील, जो तुर्की में है, उसमें विश्व का सबस खारे पानी की जील है, है ना, म्रत सागर है, वो भी खारा पानी है, हमारी राज्थान की जो सामर जील है, वो भी खारे पानी की जील है, और खारे पानी का मतलब क्या है, जिसको हम कठोर जल भी कहते हैं, क्या कहते हैं, कठोर जल भी जिसको कहा जाता है, वो ही तो खारा पान है चलिए नेक कोईशन देखिए जल के खारेपन का कारण क्या होता है तो खारेपन का कारण क्या होता है तो खारेपन का कारण क्या होता है ठीक है सोडियम क्लोराइड है कैल्शियम है बैगनीशियम है और जो और लवन है जो सॉल्ट है ये इसके खारेपन का कारण होते हैं ठीक है चलिए नहीं कोईशन देखिए राइस्थान के सेखावटी और दक्षिन राइस्थान में फ्लोराइड युक जल पाया जाता है ये पीने योगे क्यों नहीं माना जाता है राइस्थान का जो सेखावटी और दक्षिन राइस्थान जो भाग है वहाँ फ्लोराइड युक जल बहुत ज्यादा मत्र में मिलता वहां का जल प्रदूसित स्थिती में है तो वहां पे क्यों नहीं पीने योगे क्यों नहीं माना जाता है क्या होता है इससे हड्यों से संबंदित रोगों पनपते हैं इस वज़े से फ्लॉराइड युक्त जल को पीने योगे नहीं माना जाता है चलिए नेक कुश्चन देख कर नीचे के कठोर चटानों के ऊपर इकत्रित हो जाता है ऐसा जल क्या कहलाता है ऐसा जल क्या कहलाएगा वह भूमी गजल कहलाता है देखे भूमी गजल है वह बहुत importance रखता है मरुस्तली छेत्रों में यही जल जब नीचे होता है तो आरेगिर्स्तान पनब जाते हैं और जब मैदानी छेत्रों की तरफ बढ़ते हैं तो यह जो भूमी गजल है इतना गहरा नहीं होता है जितना मरुस्तल में होता है और जब वर्षा का समय होता है तो यह इसी की गहराई भूमी का जल की गहराई कम हो जाती है और गर्मियों में यह भूमी का जल की जो गहराई होती है वो ज़्यादा हो जाती है चलिए नेक कोशन देखिए मतलब जब कोई सुद्ध जल है उसमें कोई एवांचित तत्व मिल जाते हैं तो क्या होता है जो पीने युगे नहीं होता है तो क्या होता है प्रदूसर जल होता है वो जल प्रदूसर्ण कहलाएगा है न और आपको पता है यह जल प्रदूसर्ण होता किसलिए हम जो राशानी कोई यूज करते हैं कीटनासा की यूज करते हैं कारखानों और दोंगों के जो अपसिष्ट बदार थे गंदगी है उसको हम पानी के अंदर ही छोड़ देते हैं जल प्रदूशन निवारण एवं नियंत्रन कानून कब बना जल प्रदूशन निवारण एवं नियंत्रन कानून कब बना ये क्या है जल प्रदूशन निवारण के लिए जो कानून भारत सरकार ने बनाये था वो कब बना था 1974 में, चीक है, यह कब बना था, 1974 में, दूसरा देखिए, परियावरन संरक्षन कानून कब बना, यह 1986 में बना गया था, चाली, नेक कोशन देखिए, गंगा नदी को साफ करने के लिए चलाई गई भारस सरकार यूजनाओं के क्या नाम है, गंगा नदी को साफ करने के लिए भारस सरकार यूजनाओं के क्या नाम है, देखिए, बहुत ज़्यादा म्यूज में रहा है, तो यह आपको निश्यतरुक से याद होना चाहिए, और यह कौन-कौन से है, गंगा एक्षन प्लान है, और नमामी गंगे, यह दोनों प्लान गंगा नदी को साफ करने के लिए भारस सरकार के तरह, ठीक है, जल दिवस वर्स में किस दिन मनाया जाता है, यह कौश्चन तो मुझे कहना ही नहीं चाहिए, कि इसकी इंपर्टेंस आप सभी लोग जानता है, यह कितनी बार रिपीट होगा है, पता नहीं, बहुत ज़्यादा बार रिपीट हो चुका है, त इसको जल दिवस मनाया जाता है, नहीं कुशन देखें, रूफ टॉप जल संग्रहन विदी और बूंद बूंद सिचाई तकनी, किसके संरक्षन से संबंदित है, रूफ टॉप जल संग्रहन विदी और बूंद बूंद सिचाई तकनी, किसके संरक्षन से संबंदित है, तो तो उसको हम जो हमारे जो च्छते हैं उनके उपर जब संग्रहित करते हैं अलग अलग प्रकार से तो वो क्या कहलाती है रूप टॉप जल संग्रहिण विदी है और बूंद बूंद से चाहिए होता है आपने देखा होगा खेतों में सावर फवार टाइप दिखाई देता है और उनसे सिंचाई की जाती है तो क्या कि एक-एक पूंद एक-एक-पूंद से निकलती है तो उसे बहुत कम पानी का यूज होता है और बहुत सारा पानी बसता है तो यह जल संग्रहिण की विदिया है चलिए नैक कोशन देखें सब्भेथा को किस प्रकार परिभासित किय जा सकता है, तो सब्भेता को हम परिभासित करते हैं, लोगों की इस्थाई बनावट है उनकी संस्क्रति, लोगों की जो इस्थाई बनावट है और उनकी संस्क्रति है, यह क्या कहलाईगी, यह सब्भेता कहलाईगी, और हमें अक्षर जो सब्भेताओं की अबसेश मिला करत वी कुरिण देखिए जल वास्प का कितना भाग समुद्र से से प्राप्त होता है और इसको एक चीज से और देखते हैं यह क्या है देखने yes जल चक्र है water cycle है इसमें क्या होता है यह वास्पी करण हुआ और इस महासाग्रों से जब वास्पी करण हुआ तो उपर जाके जब ठंडे वातरण में जाएगी तो इसके संगनन हो जाएगा कंडेंसेशन हो जाएगा और बादल में बदल जाएगा और पावनों के द्वारे इस्थल में जाके यहां वर्सा कर देता है फिर वहां से वह जल बहते हुए वापिस से महासागर में तो यह water cycle है यह जल चक्र है जो घूमता रहता है और इसकी से हमें सुद्ध जल मिलता है हम देखें वास्पी करण वे वास्पोस सर्जन में क्या अंतर है देखें यह importance रखता है यह सब्द बहुत importance रखता है क्योंकि कई बार यह confusion की वजह से हम गलत टिक कर बैठते हैं answers के तो इसको अच्छे से देख लिए वास्पी करण वे वास्पोस सर्जन में क्या अंतर है तो यहां पर वास्पोस सर्जन सामने तोर पर किसके लिए यूज किया जाता है वनस्पती द्वारा वास्पोस के उस सर्जन के लिए यूज किया जाता है और जब ताप्मान की वजह से जल से डारेक्टली महासागरों से या जल सरौतों से जो वास्पी करण होता है वास्प ब परिवर्तन वाइव में जलवास्प बन गई जलवास्प फिर से छोटी छोटी जलवास्प क्या है छोटी छोटी बूने हैं बहुत ज़्यादा छोटी बूने हैं वो जब एकटी होती हैं तो क्या हो जाता है वो थोड़ी से बड़ी बूनों में परिवर्तन हो जाता है जिसक किसे कहा जाता है ब्लू गोल्ड या गोल्ड आफ फ्यूचर किसे कहा जाता है तो किसे कहा जाएगा बच्छों चलको कहा जाता है जलको क्या कहा जाता है ब्लू गोल्ड या गोल्ड आफ फ्यूचर तो इसी के साथ इतनी ही फैक्ट इसमें आपके निकले हैं इसमें जो सबसे इंपोर्टेंस जो है वो यह है कि कौन सा सहर किस नदी के किनारे बसा हुआ, यह question काफी इंपोर्टेंस रखता है, class 7 का चपने नंबर 4, तो चलिए बेना देरी के start करते हैं, वर्तमान परती भूमी किसे कहा जाता है, वर्तमान परती भूमी किसे कहा जाता है, तो देखिए बर्तमान परती भूमी उसे कहा जाता है, जिसको उपजाओ बनाने के लिए एक है दो साल तक उसको ऐसे ही छोड़ गया जाता है, उसमें कोई भी किरसी कारे नहीं किया जाता है, कोई भी फसल नहीं उगाई जाती है, तो ऐसी भूमी को क्या कहा जाता है, बर्तम पुरानी परती भूमी, वो क्या कहलाईगी? पुरानी परती भूमी जहां पर पाँच वर्ष या उसे अधिक समय तक क्रसी कारे न किया गया हो. और ऐसी भूमी क्या कहलाती है? इसके उबर फलदार व्रक्ष लगाये जाते हैं. उस भूमी को क्या कहेंगे? उद्धान भूमी कहें खेंगे डेक है चलिए laik question देखी निर्वाहà करसी किसे कहा जाता है निर्वाहा कर्सी किसे कहा जाता है तो देखिं निर्वाहा writ Шag aus कि सब्जसे ही पता चल रहा है कि जिस पर निर्वाहा हो यानि आज विका चले तो किर्शक के द्वारा स्वैम के परिवार के भरन पोशन के लिए की गई किर्शी क्या कहलाती है निर्वाहा किर्शी कहलाती है जो अपना किर्शक होता है वो अपनी परिवार के लिए स्वैम के लिए जो भरन पोशन के लिए जो किर्शी पैदा करत होती है और जो अमेरिका है कनाड़ा जैसे देश हैं यहां पर व्यापारिक किर्शी बहुत ज्यादा होती है ठीक है चली नेक पूशन देखिए विश्व का कुल भौगलिक छेत्र का कितना प्रतिशत भाग किर्शी चारागा वन और अन्य उप्योग में आता है विश्व का क कुल भौगलिक छेत्र का कितना प्रतिशत भाग किर्शी चारागा वन और अन्य उप्योग में आता है तो देखिए इसका आंसर क्या है 11 प्रतिशत किर्शी छेत्र में आता है 20 प्रतिशत चारागा छेत्र आता है 31 प्रतिशत वन छेत्र में और 38 प्रतिशत अन्य छेत्र मे आता है विश्व का जो कुल भौगलिक छेत्र का जो प्रतिसद भाग है वो 11 प्रतिसद किरसी भूमी है 20 प्रतिसद चारागा भूमी है और 31 प्रतिसद वन भूमी है और 38 प्रतिसद अन्य में आता है नेक कुशन देखें भारत का कुल भौगलिक छेत्र का कितना प्रतिसद भ प्योग में आता है, तो देखिए, 60% जो भूमी है भारत की, वो किरसी के लिए उप्योग की जाती है, 4% मात्र, जो है, चारागाह के लिए उज़ किया जाता है, 23% भाग वन्षेत्र में आता है, और 13% अन्य भाग में आता है, तो आपके देख सकते हैं कि भारत किरसी प्रिधान देश क्यों है, तो कि उसकी जो 7% भूमी है, वो केवल और केवल किरसी के लिए प्योग की जाती है, अन्य देशनों की स्थिति अगर हम देखें, तो भारत के वाज़े से जापान है, उसमें 12% किरसी है, आस्ट्रिया में 12% 6% ही है, कनाड़ा में और भी कम 5% है, ब्राजील है, उसमें 9% है, तब कनाड़ा किसी प्रिधान देश तो नहीं हो सकता है, यह न, उसी तरीके से, जब चारागा की बात कर सकते हैं, तो जापान के अंदर मातर 2% है, जबकि आस्ट्रिया के अंदर 56% है, और 56% का मतलब क्या हो गया, कि यह जो चारा गहां बहुत ज़्यादा बड़ा छेता है, आस्ट्रिया के अंदर, तो इससे आपकी भौगोलिक स्थिती से आप इसके आर्थिक स्थिती और और व्यापारिक स्थितियों के बारे में भी अंदाजा लगा सकते हैं, तो इन चीजों के बारे में गुणवत्ता और उप्योगिता एवं उत्पादक्ता में कमी आना, वो क्या कहलाता है, भूमी अवनयन कहलाता है, उपजाओ भूमी की गुणवत्ता उप्योगिता एवं उत्पादक्ता में कमी आना क्या कहलाता है, भूमी अवनयन कहलाता है, ठीक है, और भूमी अवनयन जो होता है उसको क्या बोलते हैं भूमी निमनी करण भी कहा जा सकता है है ना ने कोशन देखिए भूमी अवनियन के कारण क्या है भूमी अवनियन के कारण क्या है तो भूमी अवनियन के जो कारण है वो मिर्दा प्रदन है, मिर्दा अलवनता में ब्रद्धी है, अते दिक खनन है, वनों की कटाई है, मरुस्तली करण है, अती पसुचारण है, विकास अत्मकारे, अधिक सिचाई, नहरी जलकारिसाव, सहरी ठोस करचारावे, अध्धकी कप्चिष्ट, रासाइनिक खाद, और दीपों पर बसा हुआ था, लेकिन वर्दमान में मुख्य भूमी का हिस्सा है, भारत का सबसे बड़ा महानगर जो साथ दीपों पर बसा हुआ था, लेकिन वर्दमान में मुख्य भूमी का हिस्सा है, ऐसा महानगर है मुंबई, जो मुंबई था, वो किसी समय पे साथ बीच में जो जगे थी समुद्र के दिपों के बीच में उसमें बहुत सारी चीज भर कर उस चीज को ढग दिया गया और Ez Ayam समूद्र के दिपों के बीच में उसको भर दिया गया कि इसे क्या हुआ एक तरीके से हम ने जो Pro भूमी का यूज कर डिया जो किसी और चीज के हिस्से में इससे क्या हो गया हम एक जगे किसी भी भूमी का छेत्र को बढ़ाएंगे मानले चारागा का भूमी हमने बढ़ा दी तो कहीं न कहीं दूसरी जगे की घटेगे क्यों कि ऐसा तो हो नहीं चकता कि विस्व का छेत्पल बढ़ जाए तो क्या होगा कि हम अगर किसी भी प्रतिसत को हम बढ़ाते हैं तो दूसरी जगे वो घड़ जाती है और यह असंतुलन्द पैदा करती है यह ना चलिए नेक कुशन देखिए बांध जने प्राकर्तिक जल स्रौतों की घटनाओं से इस्थलों की रक्षा ही तो बनाया जाता है क्या कहलाता है नीदरलेंड जो देश है वहाँ पर जो किनारे वाले जो छेत रहे हैं वहाँ पर समुद्र के पानी से सिक्टी के लिए जब ज़ार भाटा आता है तो पानी ब ऐसे बांध बना दिए गये उनके लिए चीजें यूस कि जाती है ति क्या कहलाती है ये क्या कहलाता है पोल्डर आ ऐसे बांध क्या कहलाते हैं जो प्राकर्तिक जल शौथ के गट्टाओं से सुरक्षाku परदान करें वह पोल्डर कहलाते और ये कहा है नीदर लेंड को उत्तर पश्चमी जो भाग है वहाँ पर ये फोल्डर बनाए गए है नेक कोशन देखें पश्चमी राइस्थान के मरुस्तलिय भागे के विस्तार को रोकने के लिए किस अनुसंधान केंद्र की इस्थापना की गई है तो किस अनुसंधान केंद्र की इस्थापना की गई है जोतपुर में है ये और केंद्रिय सुस्क छेत्र अनुसंधान केंद्र कहा जाता है इसको केंद्रिय सुस्क छेत्र अनुसंधान केंद्र और इसको सौ्ट में क्या कहा जाता है काजरी C A Z R I काजरी देखे जो काजरी है इसका काम क्या है मरुस्तल में जो पेड पौद हैं चारागा पसू जल बर्दा का जो सरनक्षन है वो करना और मरुस्तल की पारिश्चिति की को बनाए रखना है यानि संतुलन बनाए रखना ही इसका मुक्त उद्देश यह है इस चैप्टर में देखे एक कोश्चन तो यह है जो अनुसंधान के इंदर है इसके बारे में कई बार रिपीट हुआ है और एक इससे भी ज़्यादा इंपोर्टन जो था वो है भारत में जो कृसी भूमी का प्रतिशत है वो बहुत बार कोश्चन पेपर्स में आता है तो इन दो कोश्चन पे आप स्टार मार्क कर दिए यह बहुत इंपोर्टन है तो इसी के साथ आपका यह चैप्टर समाप्त होता है इस प्लास 7 का चैप्टर नमबर 5 तो चलिए बेनादेरिक के हमिशा की तरह स्टार्ट करते है वनस्पती किसे कहा जाता है वनस्पती किसे कहा जाता है वनस्पती किसे कहा जाता है वह गौलिक परिविस में इससे दवरक्ष चोटे पौधे लताएं, जाडियां, घास, काई आदी को समलित रूप से क्या का जाता है, वनस्पती का जाता है, चले, और इसमें देखे, विभिन भागों में अलग-अलग जलवाई होती है, अलग मिट्टी होती है, और भी बहुत सारे टाइप के अंतर होते हैं, तो इस व आधारे यानि टैगावन, घास के मैदान, मरुस्थलिये वन, इनके रूपों में हम इनको पढ़ते हैं, और इस चैप्टर के अंदर हम इनहीं के बारे में बात करेंगें, चले, नेक कोशन देखे, सदा बाहारवनों को उनके भौगलिक आधार पर कितने प्रकार में वर्गी करत किया जाता है, तो इस कांसर्ट क्या होगा, दो भागों में वर्गी करत किया जाता है, कौन-कौन से, सितोषन कटी बन दिये सदा बाहर बन, और उस्टन कटी बन दिये सदा बाहर बन, तो जैसे उस्टन कटी बन दिये सदा बाहर बन, की बात करें, तो ये कहां से कहां तक पाए जाते हैं, ये भूमदे रेखा क्या अधिक गर्म होते हैं, अधिक वर्षा वाले छेत्रों में यह होते हैं, यहां जो वर्षा होती है, यह वर्षा होती है, कैसी वर्षा होती है, समवहनी यह वर्षा होती है, और सदाबारवन क्यों कहा जाता है, सबसे में बार, सदाबारवन इसलिए कहा जाता है, क्योंकि इसम हमें सरवाधिक लतायायं पाई जाते हैं इस प्रकार के जंगलों में डरख्षे पर सबसे ज़्यादें ज़ुझेत्र में सदबाहरवां नहीं हमेशा ह्रा-भरा दिखाई देता है इस यह एक पाई जाते हैं दस डिगरी उत्तर वर दस डक्षण ऐक्छानस ता आपके भूमद इरेखा विश्वती यह रेखा उसे दस डिगरी उत्तर अख्छानस और दस डिगरी जक्षणी ऐस्चानस तक यह बाय जाते हैं और जब हम इनकी बात करें तो इसका एक्जामपल अगर दें तो कौन चाइज जंगल हैं? जो अमेजन के जंगल हैं, जिसके वो क्या बोलने हैं? पिर्थवी के फेफ़डे भी कहा जाता है, और बाजिल में ने क्या कहा जाता है? सेलवा कहा जाता है, तो ये क्या हैं? ये प्रकार के सदाबाहार वनों में आबनूस, महोगनी वे रोजवुड जैसे कठोर लकडी के रक्च पाए जाते हैं? किस प्रकार के वनों में पाए जाएंगे? वो हैं आपके उस्ट निकटी बन्दिय सदाबाहार वनों में पाए जाते हैं ये, नेक क्वेशन देखिए, विस्व के सबसे बड़े सांप के प्रिजाती कहां पाए जाती है? विस्व के सबसे बड़े सांप के प्रिजाती कहां पाई जाती है तो देखें जो विस्क की सबसे बड़ा साप कौन सा है पहली बार तो एनाकॉंडा ठीक है जो बहुत बड़ा होता है और यह कहां पाई जाता है दक्षणी अमेरिका के वनों में पाई जाता है यह ना महादीपों के पूर्वी किनारों पर दक्षणी पूर्वी अमेरिका है दक्षणी पूर्वी ब्राजील है दक्षणी चीन है इसमें किस प्रकार के सदा बाहर बन पाई जाते हैं तो कैसे पाई जाते हैं सितोस्न कटी बंदियवन पाई जाते हैं नेक कुशेन देखी, किस प्रकार के सदा बाहर वनों में UK लिप्रस दठा चीड जैसे व्रक्ष अधिक पाए जाते हैं? चली नेक क्वर्शन देखी, पत जड़ी बनों को उनके भौगलिक आधार पर कितनी प्रिकार में बर्गी करत किया जाता है तो इसके आंसर है इसके आंसर है दो भागों में प्रिवक्त किया जाता है एक तो सितोषन कटी बंदिये पत जड़ी बन होता है और दूसरा उसन कटी बंदिये मानसुनी बन होता है पहला कौन सा है? सितोषन कटी बंदिये पत जड़ी बन और दूसरा है उसन कटी बंदिये मानसुनी बन नेक कोशन देखें दक्षणी तथा दक्षणी पूर्वी एशिया, दक्षणी चीन, पश्चमी द्वीप समूँ, उत्री ऑस्टेलिया, पूर्वी अफ्रीका, वे ब्राजील के 30 छित्रों में किस प्रकार के पज़डी वन पाये जाते हैं। जो ब्रक्स वगरा होते हैं, जो पौदी होते हैं, वो क्या करते हैं, छैसे आठ सपता के लिए, निए करीबन डेड़ से दो महा के लिए इनकी जो पत्तियां हैं, वो गिर जाती हैं सुस्क मौसम में, इससे क्यों गिराती हैं, ताकि वो अपना जल को सुरक्षित रख सके, ज यहां पर किस टाइप के पेड़ पाये जाते हैं, नीम है, सीसम है, महुआ, जामुन, साल और सागवान के व्रक्षियां बहुत ज़्यादा मात्रा में पाये जाते हैं, और फर्नीचर के लिए आपको पता होगा, सागवान की लखड़ी बहुत अच्छी मानी जाती हैं, है चलिए, ने क्वेशन देखी, न्यूजी लेंड, चिली, उत्रिपूर्वी अमेरिका तथा पश्चिमी यूरोप के तटी बहागों में किस परकार के पज़ड़ी बन पाये जाते हैं, तो किस परकार के पाये जाते हैं, सीतोष्ण खटी बन दिये पज़ड़ी बन, कौन से सितोषन खटी बन दिये, पजड़ी बन यहाँ पाए जाते हैं। ठीक है? और दूसरी बात, यहाँ जो आपके उसन कटी बन दिये पजड़ी बन थे उसमें कैसे कौन-कौन से जानवर पाए जाते हैं? हाती, घोड़ा, गेंडा, जगली भेंसा, बाग, से, लगूर और बंदर लेकिन जब आप सितोस ने कर्टी बंदिये पद्ध जड़ी वन की बात करते हैं यहां कौन-कौन से पाए जाते हैं, यहां भेड़िया, हीरन, रॉम्ली जैसे प्रुमुक जानवर यहां पाए जाते हैं दूसरा यह अक्छांस में सितोस पजड़ी वन पाए जाते हैं हैं ना, चलिए, ना क्वेशन देखिए भूमध्य सागर यह वन कहाँ पाए जाते हैं, भूमध्य सागर यह वन कहाँ पाए जाते हैं, महादीपों के पष्छिम, तथा दक्षिनห पष्छिम किनारों पर दोनों गोलारदों में 30- सी 40 डिग्री अक्छांसों के मध्या दोनों Versi fabric विश्वती रिखासे हमारा फिर्थी को सच्रेय sweetकों दो भागव में बटा गया gj emote टो कहां पर रितीस डिग्री सचालिस डिग्री तबर ah मेच्छांसों के मद्धें, दोनों गोलार्द हमें पाये जाते हैं, महादीपों के पश्चिम तथा दक्षिन पश्चिम किनारों का, चीक है, और इस प्रिकार के वनस्पति भूमद्य सागर के निकट शेत्रों में होती है, इसलिए इसको क्या कहा जाता है, भूमद्य सागरी दक्षिन पश्चिम भाग में, दक्षिन अमेरिका के मद्धे चली में, दक्षिन पश्चिम में, आस्ट्रेलिया में, इन पिर्देशों में क्या होता है, इन पिर्देशों में सुस्क एवं सीतकाल में वर्सा होती है, तो यहाँ पर कौन से बन पाये जाते हैं, भूमद्य सागरियवन पाए जाते हैं नेक कोशन देखिए विष्व का फलोध्यान किसे कहा जाता है विष्व का फलोध्यान किसे कहा जाता है तो विष्व का फलोध्यान किसे कहा जाता है भूमत दे सागरियवनों को कहा जाता है क्यों? क्योंकि यहां पे जो है विस्व में जैतून हुए अंगूर, संत्रा, अंजीर, नीबू वर्गे जो रस्दार फल हैं उनकी सरवादिक किसी इसी सेत्र में होती है क्या होती है जैतून अंगूर संत्रा अंजी निवू वर्गिये रस्दार फलों की सरवादिक कर्षी इस चेत में होती है इस वज़े से इसको विस्व का फलोद्धान कहा जाता है यह आप क्वेशन बहुत बार रिपीट हो चुका है तो इसको आप याद रखिएगा और यहा चैनल बदवाद का देश है उसमें किस प्रकार के बन सरवादिक पाए जाते हैं तो उसमें सरवादिक पाये जाते हैं कौन धरी बन इस वह सबसे ज़्यादा इसमें पाये जाते हैं उत्तरी गोलार्द में 50 से 70 डग्री के अक्षंस का जो एडिया है, वहाँ पर ये उत्तर अमेरीका तता यूरेशा के बहुत सारे सीमे ये पाय जाते हैं, ठीक है? दक्षणी गुरार्द में ये नहीं पाय जाते, क्योंकि वहाँ पर पृत्वी ही नहीं है, मुलब धर्ति का वो हिसा ही नहीं है मुलब ठोस धर्ती, यहां महादीप है ही नहीं, है न, तो वहाँ जलिय भाग है, जलिय श्रौत है, समुद्र है, तो वहाँ पर यह नहीं पाय जाते हैं, चलिए, नहीं क्वेशन देखे, टैगा वन किस प्रकार के वनों को कहा जाता है, देखे, टैगा वन किस प्रकार के वन को कहा जाता है कौन धारी वनों को ही कहा जाता है कनाड़ा के अंदर कहां पर कनाड़ा के अंदर दूसरा इस सदाबार वन भी होते हैं क्यों होते हैं इस सदाबार वन क्योंकि इनकी जो पत्तियां हैं बहुत नुकिली होती है और लखी बहुत मुलायम होती है और इस वज़े के लिए इनकी पत्तिय आ है वह बहुत नुक्तीली और छोटी होती है पाए जाते हैं तो किस प्रकार के बनों में पाए जाते हैं कौन धारी बनों में ये रक्ष पाए जाते हैं आपके कागज बनाने की जो लुबदी है, माचिस जो आती है, पैकिंग बनाने की निके जो डिबबे जो आपकी लकड़ी के बनते हैं, इस सारे कहां से इनका रॉमेटेल इन वनों से बहुत आसानी से मिल जाता है, यहाँ पे मोशलिक कौन-कौन से जानवर पाये जाते हैं, लोम्री है और धुबिय भालो इन छेत्रों में पाये जाते हैं, चलिए, है कुशन देखें, विस्व के सबसे बड़े घास के मैदान, विस्व के सबसे बड़े घास के मैदान, जो कि अफ्रिका में है, किस प्रिकार के घास के मैदान है, विस्व के सबसे बड़े घास के मै और वह का है अगका के इंदर ही तो किस प्रकार के घास के चैत्र है आपके उष् trainee सवाना घास केपैर है तो किसे उष् यहां 2-4 मिटर तक की उचाई इनकी होती है सामाने तौर ते 2-4 मिटर तक की उचाई नी घास की हो सकती है 2-4 मिटर का मतलब हो गया आपका 6-12 फिट तक के अप्रोक्स है न यह काफी उचाई होती है चलिए नएक कोशन देखें उचन कटी बंदिये घास के मैदान को ब्राजील में क्या कहा जाता है तो क्या कहा जाता है आपको पता है इसको कहा जाता है कंपोज वेनेजियला में कंपोज कहा जाता है ब्राजील में और वेनेजियला में क्या कहा जाता है लाओस कहा जाता है इस बात को याद रहेएगा जो वूस्ट नुक दीव अंद घहाच से मैंदान है इसको ब्राजिल में क्या कहा जाता है पर यहां पर ऐसे ही जीव पाए जाते हैं निया कूशन देखें ओक पाइन अल मेपिल बर्च औ्सपियं जैसे वरक्षकिस प्रकार के घास के मैदानों में पाई जाते हैं तो किस प्नकार के पाई जाते के भीत्री हिस्सों में भी ये छेत्र काफी होता है यहाँ पर क्या होता है साकारी जीव बहुत ज़्यादा मिलते हैं हीरन, बाइसन, एंटीलोब, जंगली भैंस, खरगो, जैबरा, गाई ये सब यहाँ पाए जाते हैं सेर, बेडे, लॉंबरी, बाज और अनिक परककी चिडिया और बिलों में रहने वाली जीव भी यहाँ पाए जाते हैं ठीक है छलें, बहुद देखेह इस टैपई किस परकार के घास के मैदानों को कहा जाता है इस्टैपी किस प्रकार के घास के मैदानों को कहा जाता है तो इस्टैपी जो है वो देखे इस्टैपी जो घास के मैदान है उनको सितोस्न घास के मैदानों को कहा जाता है और दूसरा ये कहा है यूरेशिया के मद्यवर्ती भाग में बहुत जाता है सितो सुगास्ति मेदान यहां पर इनको स्टैपिक आ जाता है आर्जेंटिना में इनको पंपास कहा जाता है उत्री अमेरिका में इसको प्रेरी कहते हैं जक्षन अफ्रिका में इसको वेल्ड कहा जाता है और और उस्टेलिया में इसको डाउन्स कहते हैं और इस चीज़ को आ ये सभी घास के मैदान है चली, next देखते हैं मरुद भिद किसे कहा जाता है मरुद भिद किसे कहा जाता है तो देखिए, मरुद भिद किसे कहा जाता है मरुस्थल के जो वनस्पती होती है उसको क्या कहा जाएगा मरुद भिद कहा जाता है और उसकी कटी बन दिये जो मरुस्थली बन है, महादीपों के जो पस्चिम भाग में 20 डिग्री से 30 डिग्री के संसों के मद्दे ये पाई जाते हैं चलिए, नागफणी, कैक्टस, खैर, बबूल, कीकर, खेज़ी जैसे व्रक्ष किस प्रकार के वनों में पाई जाते हैं यह कहां, ऐसी जगह पर पाई जाते हैं, जहां का temperature बहुत जड़ा होता है, वरसा बहुत कम होती है, 25 सेमिटर से भी कम होती है, तो ऐसे इस्सिते में क्या होगा? बनस्पती की जो उंचाई है, ओं भी कम होती है, पत्य चोटी बहुती होती है, जने पाणी लेनी की वेज़ से गहरी होती है क्योंकि इनका जो क्या बोलते हैं मरुवुमी का जो प्रित्फी का जो गहराई में जो जल होता है वो बहुत ज़्यादा निम्न होता है बहुत नीचाई पर होता है इसकी वैसे जो यहां पर ट्रेक्ष होते हैं उनकी जड़ें हैं बहुत गहरी हुआ करते हैं उश्निकर्टी बंदिया मरुस्थली बनों के उधान हैं। उश्निकर्टी बंदिया मरुस्थली बनों के उधान हैं। आठाकामा हैं। यह आपका अठाकामा हो गया। यह आपका मौजेव हो गया। यह गोबी मरुस्थल जो आपके ठंडा मरुस्थल है। यह आपका कौन सा मरुस्थल है। यह आपका अरब का मरुस्थल है। यह आपका सहरा का मरुस्थल है। काला हरी मरुस्थल। यह आपका नाबिम का मरुस्थल। यह आपका छोटा सा जो भारत पाकिस्तान के इसे में आता है। थार का मरुस्थल। ये आश्ट्रेलिया ये मरुस्थल तो ये सभी मरुस्थनों के डॉनेट किया गया है चलिए डेनोट किया गया है नेक्ट देखें व्रक्ष मेला कहां और किस की इस्प्रति में मनाया जाता है व्रक्ष मेला कहां और किस की इस्प्रति में मनाया जाता है देखें यहां से जो क बल्दान की इस्वमती में मनाये जाता है, जगह का नाम है, जो गाओं खेजरलिली में है और यह जोटपूर राजेस्थान के अंदर आता है। अम्रिता देवी विष्णोई इस्तिरे हुई थी इन महिला की नेत्रत में 1730 इस्वी में 363 लोगों ने पेडों के लिपट कर अपने बल्दान दिया था उनको बचाने के लिए अम्रिता देवी विष्णोई इनके नेत्रत में ये आंदोलन हुआ था खेजडली आंदोलन और इसमें 363 लोगों ने अपने जान दी थी 1730 इस्वी में है न तो इनहीं की बल्दान की इस्वी में यहाँ पर जो नाइक छेत्र को नाम दिया गया म्रग उफवन के नाम से और यह कहां पर यह स्थान गाउं खेजडली में है जो जोटपूर राइस्थान के अंदर आता है और इसी उप्लक्ष में यहाँ पर व्रक्ष मिला लगाय पर 111 व्रक्ष लगानी की परंपरा इस्थाफित की गई है राइस्थान के किस गाउं में बेटी के जनम पर 111 व्रक्ष लगानी की परंपरा इस्थाफित की गई है तो कौन सा गाउं है यह पिपलांत्री गाउं है राजसमंद के अंदर यहाँ पर जो बेटी है उसके जन दूसरा आपका जो ये था व्रक्ष मिला था, व्रक्ष मिला कब भड़ता है, भाद्र पद में सुख्ल पक्ष दस्मी को ये लगाया जाता है, भाद्र पद सुख्ल पक्ष की दस्मी को व्रक्ष मिला लगता है, चलिए, नैक कोईशन देखिए, चिपको आंदॉलन किसके नेतरतों में हुआ तो किसके नेतरतों में हुआ गौरा देवी देखे ये गौरा देवी है और आप बोलेंगे सुन्दरलाल बहुगरा जो है इनकी तस्वीर यहां क्यों दिखाए है तो इसमें क्या है उत्त्रा खंड में 1922 में गाउं की महिलाओं द्वारा रक से चिपक कर पेट कटने का विरोध किया गया था जिसका नेतर जो किया था गौरा देवी नहीं किया था और इस आंदॉलन में बहुत एहम भूमी का जो निभाइती सुन्दरलाल बहुगरा ने जो बताई थी और यह एक परियावरण विद्य थे ठीक है यह प पिस आंदॉलन से जूड़ी थी तो इन दोनों का ही नाम इस चिपको आंदॉलन के मेंटर में इंपोर्टेंट है यह उत्राखंड में 1902 में गाओं की महिलाओं द्वारा किया गया था ब्रक से बचाने के लिए नेक्स देखिए अपिको आंदॉलन किस राज़े से संबन देथ है अपिको आंदॉलन किस राज़े से संबन देथ है अपिको जो आंदॉलन है वो कैसे संबन देथ है करनाटक राज़े से संबन देथ है करनाटक राज़े के सिर्सी जिले में क्या हुआ था सेप्टमबर 1983 में सलकानी वने छ बाहों में भरना अपिको का अर्थ होता है बाहों में भरना तो लोगों ने व्रक्षों को कटने से बचाने के लिए जो आंदोलन चेड़ा था उसको अपिको आंदोलन कहते हैं और ये करनाठक राजे के सिर्सी जिले में हुआ था सेप्टेंबर 1983 में सलकानी वन छेत्र में च किसके द्वारा बनाई जाती हैं तो किसके द्वारा बनाई जाती है ये बनाई जाती है आयू सी के द्वारा यानि international union for conservation of nature आयू सी एन जो होता है इसमें जो संकेट ग्रस्त प्रजातियां हैं अन्डेंजर्ड स्पीसीज हैं उनके बारे में डाटा कलेक्ट करता है कि ये प वो सुरक्षित रह सके इसके लिए वो उनका data collect करती है और उसको कहा लिखा जाता है red data book में लिखा जाता है next question देखे अनावर्ष्टी का क्या अभी प्राय है देखे अनावर्ष्टी एक साबदी करते है या उसके बार में आपको पता होना चाहिए अनावर्ष्टी क्या होती है न्यून वर्षा को हम अनावर्ष्टी कहते है अनावर्ष्टी का क्या प्राय है न्यून वर्षा यानि कम वर्षा होना अनावर्ष्टी होता है नेक Queshen देखिए, वनोन मूलन किसे कहा जाता है, वनोन मूलन किसे कहा जाता है, Deforestation या ना, इसका मतलब क्या हुआ, वनों के जैविक संपरदा का हास्थ, वनोन मूलन का आर्फ केवल ये निहीं कि पेड़ काटना है, केवल पेड़ काटना नहीं, और भी अगर किसी भी तो वनों के जैविक संफर्दा का अगर हास होता है तो वो क्या कहा जाता है तो इसी के साथ आपका यह चैप्टर होता है समाब करने जा रहे हैं चैप्टर नमबर 6 क्लास 7 का तो चलिए बिनादेरी के हम इसा की तरह स्टार्ट करते हैं कोशन नमबर 1 है मरुस्थल कितने प्रिकार के होते हैं मरुस्थल कितने प्रिकार के होते हैं तो मरुस्थल आपके दो प्रिकार के होते हैं गरम मरुस्थल और सीथ मरुस्थल यह पहले भी पढ़ चुके हैं और गरम मरुस्थल कहा पाए जाते हैं मद्यक चांसों में पाए यहां का इस्थान जो होता है रेतिला और पत्रिला होता है यहां जो किरसी कारे होता है वह सिचाई सादनों का अगर विकास कर लिया जाए तो बहुत आसानी से किरसी कारे किया जा सकता है उसी तरीके से जो सीत मरुस्तल होते हैं वहां उचक चांस और उचे परवेते शेत्रो पे होता है इस्थान बर फीला होता है और यहां पर जो कृषिकारे वो green house बना कर सामने तौर पर किया जा सकता है इनके example अगर देखें तो जो गरम मरुस्थल है उनके जो example है सहरा मरुस्थल है अरब मरुस्थल है आस्ट्रेलिया का जो मरुस्तल है ठीक है ये क्या है थार का मरुस्तल जो हमारा हमारे जीस में जो मरुस्तल कौन सा है थार का मरुस्तल है इसके उधारण कहे जा सके है गोबी मरुस्तल पैंटागोनिया मरुस्तल ग्रीन लेंड अंटार्क्टिका तिबबातिम लद्दाक किसके उधारण है ये उध है अपने यह आपे कौन सा है लद्दाक का कि घाटत का ही हिस्सा है लड्दाक का ही हिस्सा में ब्हारत में सित्र में i Сबस्क्राग करें तक ना कि घारत में ज jijस्टाग के पारु खज़Əंगा नगे और गुजरात के कच्छ के रण तक ये जाता है और राइस्थान का अधिकांत मेक्जिम जो हिस्सा है जो अरावली परवर्शंख्ला के पश्चिम में आता है या फिर ये कहें कि इस थार मरुस्तल के पूर में क्या आती है अरावली परवर्शंख्ला आती है तो इन शेत्रों में वर्षा कैसे होती है, इन शेत्रों में मांसोनी पवनों द्वारा वर्षा होती है, और यही कारण है, यहां की जो वर्षा होती है, अनिश्चित और अनियंतित होती है, अनिश्चित और अनियंतित का मतलब क्या हो गया, कि ज्यादा, कभी बहुत ज्याद तोर पर ज़्यादा रहता है, है ना, चली, नेक कुशन दिखे, बालु का इस्थूप किसे कहा जाता है, ये कुशन बहुत बार repeat होता है, simple है, लेकिन repeat होता है, तो इसको याद रखेगा, रेथ के जो टीले हैं, उनको क्या कहा जाता है, धर्ती धोरारी, क्यों कहा जाता है, क धर्ती धोरारी क्यों कहा जाता है, क्योंकि धोरा किसको कहा जाता है, रेथ के टीलों को, और बालु का इस्थूप भी किसे कहा जाता है, रेथ के टीलों को कहा जाता है, नेक कोशन दिखे, राइस्थान के मरुस्थलिये भाग के किस छेतर में मीठा भूमी गजल प्राप् कि यहां पर मेधियम खारपानी होता है यहां पर मीठा जल, भूमिय गत्य जल जाते हैं, बबूल हो गया खेट जड़ी हो गया, रोहीडा हो गया, यहां के ये मुख्य व्रक्ष हैं बबूल, खेजड़ी और रोहीडा नैक कोईशन देखी थार मरुस्तल ये छेतर में किस प्रकार की फसल होती है तो किस प्रकार की फसल होती है जिस फसल में पानी की अवश्क्ता कम होती है जैसे जुआर हो गया, बाजरा हो गई, मौठ, मूग, ये जो फसले हैं जुआर, बाजरा, मौठ, मूग, ये कैसी हैं इन में पानी की अवश्क्ता बहुत कम होती है इस वज़े से इधार मरुस्ते छेत में बहुत आयत की जाती ह नेग questions देख के राहिए चिह जी डूत की राइश्टान के किस जीले में खनीसील का उत्पादन कीया जा रह कि यहां पर राहिस्टान की जब बात करें तो उपद्ट्रे भाकी जो ya जो यह द्रेफान लगी हैं इसनी दाकी जो राहिध चेथ्री यहां पर कनीसील Gliff लिगनाइट, जिप्सम, संग्मर्मर, इमार्ती पत्थर, नमक आदी, बहुत आयत मातर में इनका दोहन होता है, है ना, संग्मर्मर के पत्थर आपको पता है, हम सहाथ नहीं, इमार्ती पत्थर यहां मूर्तियों के काम बहुत ज़्यादा होते हैं, संग्मर्मर के मूर्तिया तो किस नहर जल पर यूजना का प्रारम किया गया था इंद्रा गांधी नहर जल पर यूजना जो है इसके साथ जब हम यहाँ पे देखे जब मरूस्थल करन की बात करते हैं पर कड़सी साथन इतने विक्सित नहीं होते हैं तो ऐसी कंदिशन में क्या होता ही यहां पर जो मुट्छी आजीवी का साधन होता है वो पसू पाला होता है तो यहां पर भीट बक्रियां गाएं, उंट आती मुट्रे पाले जाते हैं राइस्थान में जन्संख्या घनत बहुत कम है, यह हम सब जानते हैं क्योंकि क्यों, क्योंकि मरुस्तली छेत्र में ऐसा ही होता है, लेकिन विश्व के अन्य जो मरुस्तल है, उनकी अगर तुलना की जाए तो इस छेत्र में बहुत जादा जन्संख्या घनत है, विश्व के अन्य मरुस्थलों की अगर तुलना की जाए तो इस मरुस्थलिय छेतर में थार मरुस्थल छेतर में जन गनत वे जादा है क्योंकि और मरुस्थलों के तुलना अत्मत यहां पर इतनी पृतिकूल परिस्थितियां नहीं हैं यहां पर विकास हुआ है और इसी वज़े से यहा चेत्र किस जगह पर इस्तित है तो किस जगह इस्तित है यह जम्मुकस्मीर वे उत्तर पूर्वी छेत्र में भारत का जो जम्मुकस्मीर राज्य है और उत्तर पूर्वी जो छेत्र है वहाँ पर लद्दाक छेत्र इस्तित है तिबत के पठार का भाग है यह आप सभी जानते यहां लदाख, लेह, कराकोरम, परवश्रेणिया हैं, है ना, और यह स्थान कई नदियों का उद्गम इस्थल भी है, यहां सीथ कट्री बंदिया, जहाडियां पाई जाती हैं, मुक्यत और पे, है ना, चली, नए कुशन देखिए, लदाख चेतर में किस परकार के रेक्ष म मुक्यत पाए जाते हैं, किस परकार के पाए जाते हैं, तो देखिए, यहां पर सफेदा और वेद, यह जो रेक्ष हैं, बहतायत मात्रा में, मुक्यत और मिलते हैं, और यहां कुछ शेतरों में सेव, खुबानी, आक्रोट के रेक्ष भी बहतायत मात्रा मिलते हैं, है ना, और यह सफेदा और वेध हैं की लखने हैं सामने तरफ में मकान यह इधन की रूप में यूज की जाती है यहाँ पर लोग क्या है मुद्रा का लेंदिन कम करते हैं बजाए वो चीजों का लेंदिन ज़्यादा करते हैं जैसे उन्हें माल लीजें वहां उन्होंने फसल की वखेयां ले लेते हैं तो इस तरीके से वहां पर क्या मुद्रा के स्थान पर वस्तू का लेंदिन ज्यादा चलता है वो जिन Gleich श्यो पर रहते हैं वह छोटे-छोटे संकुलो में रहते हैं और कौन सी मिरवहां की कट कैरते हैं यह हम बात यहीं चुके हैं इन्मों देखी, लद्दाक में पाए जाने वाले जौमो क्या हैं, लद्दाक में पाए जाने वाले जौमो क्या हैं, क्या हैं जौमो, जौमो एक प्रिकार की जाती है, प्रिजाती है, गाय और याक का मिश्चित रूप है, जैसे हमारी यहां पर जर्सी गाय पाए जाती है, जर्सी ग हैं जो पसुपालन नग रबित sudah हो या गर मरुसल यहां ऐसे स्थानों मरुस्तली छेतरों में ऐक अज ए का साधन होता है तो यहां प्रिड्वाइद वर्डिया याक घोड़े और जॉमा अदी मुख्째 जीव है जिन को पाला जाता है next question देखी बकरवाल किस छेतर के मौसमी प्रवासी हैं पहली बात तो आपको यह पता होना चाहिए कि मौसमी प्रवासी क्या होते हैं देखे मौसम के साथ यह जो बकरवाल हैं यह क्या करते हैं यह कहां के पहले तो हम बता देते हैं इसके कस्मीर के यह मौसमी शेतर है, सीत मरुस्तलिय शेतर है, जब ठंड पढ़ रही होती है, तो ये घाटियों में उतर आते हैं, और जब गर्मी पढ़ने लगती है, तो ये वापस से कस्मीर के जो जिनको मरुस्तलिय शेतर कहा जाता है, वहाँ पर चले जाते हैं, तो ये क्या है, मौसम के अनुसार प्रवास करते हैं, अपने पस्वों के साथ ये इस्थान परिवर्थन करते हैं, निवास का इस्थान चेंज करते हैं, तो इस स्वेजे से इनको मौसमिक प्रवासी का जाता है, जब अन्य प्रवासीं की बात करें भारत के, तो बकरवाल हमने देखा, आप कस्मीर से हैं, ग जो हमारे भारत देश में अलग-अलग जगह पर पाई जाती है, जोग, सिंदू, वाकाचु, भ्राज, जासकरादी, यह जो नदिया है, यहां पर बहतायत मातर में इनका यूज के जाता है। चली, नेक कोशन देखिए लदाग छेतर के निवासी किस प्रजाती के माने जाते हैं यहाँ पर आपको पता है पकी सड़कें होती नहीं है तो कस्मीर और कराकुरम के मद्दे कौन सा मार के व्यापारिक मार कौन सा है कारकुरम दर्रा यहाँ पर व्यापारिक मार का कार्म करता है आपको यह भी पता होना चाहिए चली इसमें नेक्ट बात करते है खंपा किसे कहा जाता है खंपा किसे कहा जाता है तो खंपा किसे कहा जाता है खंपा कहा जाता है और यहां पर जो जनजातियां हैं, उनका क्या है, सभी ऐसे छेतरों में रहते हैं, तो इनको जनजातियों के शेड़ी में ही आते हैं. तो सभी जनजातियां यहां पर जो हैं, वो जनजाती की शेड़ी आती हैं. लद्दा के निवासी ठंड के मौसम में सरीर को गर्म रखने के लिए किस पे का उप्योग करते हैं दर्रा किसे कहा जाता है देखें हमने अभी करा कुरूम दर्रा काम कर जाता है तो दर्रा किसे कहा जाता है दो नदियों के मद्दे भाग को क्या कहा जाता है दर्रा कहा जाता है बहुत सारे बच्चे इसमें कंफ्यूज होते हैं वो सामने तो पहाडों की मद्दे इस्थान को बोल देती है तो याद रखेगा दर्रा किसे कहा जाता है दो नदियों के मद्दे भाग को क्या कहा जाता है दर्रा कहा जाता है नेक कुश्चन देखिए, हिमानी किसे कहा जाता है, हिमानी किसे कहा जाता है, तो पहाडी पर इसी तबर्फ की अथारासी जो होती है, उसे क्या कहा जाता है, हिमानी कहा जाता है, इसी के साथ बच्चों, आपका ये चैप्टर होता है समाब, क्लास 7 का लास्ट चैप्टर, औ चलिए चेप्टर नमबर 7 स्टार्ट करते हैं इसका कोशिन नमबर 1 है भारत के मैदानी छेतर को कितने भागों में वर्गी करत किया जाता है भारत के मैदानी छेतर को कौन सा है यमना गंगा का जो विशाल मैदान है वो ही भारत का मुख्य जो मैदानी छेतर है और इनको किस वर्गी करत किया जाता है, चार भागों में वर्गी करत किया जाता है, भाबर, तराई, बांगर और खादर, भाबर, तराई, बांगर और खादर, इनमें अंतर क्या है, भाबर क्या है, हिमाले परवत के जो निचले छेत्र हैं, है न, जहां कंकर पित्थर बहुत ज़दा पा वो दलदली हो जाते हैं तो जो निकट छेतर जो दलदली छेतर है उसे क्या कहा जाता है उसे क्या कहा जाता है तो नदियों द्वारा विछाएगे जो पुरानी जलोड मिट्टी है जलोड मिट्टी क्या होती है नदियों द्वारा जो लाए गई मिट्टी होती है उसको क्या क कहा जाता है, नवीन जलोड मिट्टी के मैदानों को क्या कहा जाता है, खादर, पुरानी जलोड मिट्टी वाले क्या कहलाते है, बांगर, हिमाले के जो निचले छेत्र हैं, निचले मैदानी छेत्र हैं, उनको क्या कहा जाता है, भाबर, जिसमें कंकर पस्तर बहुत महत्रम प किया जाता थे पोपलर का उप्योग कि शेत्व बहुतपायत किया जाता है तो देखे जो होता है वह एक रख्ष है और इसका जो उप पर ये रक्ष उगाए जाते हैं, यहाँ पर आम, लीची, अम्रूद के बाग भी उगाए जाते हैं, क्योंकि इन छेत्रों में जो किरसी और पस्पालर मुख्या जीवगा साधन बना हुआ है, है नो, चाली, नहीं कोश्चन देखिए, भारत के मैदानी छेत्रों में सर्दिय क्या है, बर्सी में एक परकार की घास है, है नो, और ये क्या करने, मक्का और जो बर्सीम है, यह सामाने तोर पर किसके लिए, जानवरों के चारे के तोर पर उगाया जाता है, है नो, और जब हम बात करें, मैदानी छेत्रों में, सीथ काल में क्या होता है, पस्चिमी छेत् इतकाल होता है उस वक्त भी कभी कभी जो पस्चिमी शक्रवात हैं उनकी वज़े से भी कई बार वर्सा हो जाती है यहाँ पर जब वर्सारितों की बात करें तो वर्सारितों में चावल, मक्का, बाजरा और उड़त, गन्ना अधी बोया जाता है और गन्नी के फसल उगाई ज जाती है जिससे की आपको पता है चीनी गुड़ बनाने के कार खाने चलते हैं इसे ठीक है चले ने कोशन देखिए यमना गंगा के मैदानों में सामने तह वर्स में कितनी बार किर्सी की जाती है तो देखें तीन बार किर्सी की जाती है हमारे यहां पर किर्सी निर्भर घेती की जाती है और यहाँ पानी की और अनुकूल परिस्थितियां होनी की उपजाओं मिट्टी भी है अनुकूल परिस्थितियां है तो इस वज़े से यहाँ सामने ते तीन बार साल में पसल की जाती है ने कोशन देखिए यमना गंगा के मैदानों में सामने तक किस प्रका बनाने के कार्थाने, प्लास्टेक, रसाइनों से समझे जो उद्योग हैं, वो यहां पर विक्सित हैं, जब यहां के मुख्य और दोगिक छेत्रों की बात करें, तो कानपूर, आगरा, अलिगर्ड, मेरट, मुरादाबाद, फिरोजाबाद, सहरनपूर, यह ऐसे मुख्य छे तो कौन कौन से हैं, तो कौन कौन से हैं, काटियावार तट, कौन कर्ण तट, कनर तट और मालाबार तट, कौन कर्ण से तट हैं, काटियावार तट, कौन कर्ण तट, कनर तट और मालाबार तट, इसी तरे, next question में है, प्राइदी पे भागए, पूरवी तट यह मैदान में कौन कौन वह देखते हैं तो इसको हम एक डाइग्राम से देखते हैं एक मैप से देखतö awareness है देखिए काट्या वाड तक कंनतर कंड़ा क्द्राइबार चेत। हैं यहां पर जो कॉरो मनडल तर्ट और उत्री सरकार तर्ट यह आपके पूर्वी छेत्र के तटिय छेत्र है, ने कोशिन देखिए, माला बार तट कहां से कहां तक पहला हुआ है, माला बार तट कहां से कहां तक पहला हुआ है, तो हम सभी जानते हैं, गोवा से कन्या कुमारी तक कौन सा तट है, माला बार तट, और जब हम इस चप्टर में बात कर के बारे में बात करेंगे तो इसमें आपको पता होना जिए माला बारतर जो गोवा से कन्यकुमार तक पहला हुआ यह करीवन सक्री पट्टी है सत्तर से नभ्हे किलोमेटर सेवन्टी से नैंटी किलोमेटर चौड़ी फैल्योहर तट है यह और यहां पर इन मैदानों के पूर जो में पहाडी छेत्र है जो पश्चमी घाठ तक से जोड़ा हुआ है यह सक्री पट्टी करवें जो मालाबार तट्किय हो कितनी चौड़ी है यह जो तट्य चेत्र है वो सत्तर से नभ्हे किलोमेटर चौड़ा फैला हुआ है चलिए नहीं क्योशन देखिए विस्व प्र जयता है जो आगे तक करए है इस शितर में लयामजा थैंद है जिसमें से एक म rifm會 दीचेत्र है जो जो सहाँ है उन्लाबार तट्किय अंदर है मालाबार तट के अंदर वेंबानाज लेगुन है जो वर्ड फेमस है नेक क्वेशन देखे मालाबार तट में सामने तह कितनी वार्षिक वर्षा होती है मालाबार तट में सामने तह कितनी वार्षिक वर्षा होती है तो देखिए यहां पर सामाने से बहुत ज्यादा वर्षा होती है, 200 से 400 किलोमेटर, वो 400 सेंटीमेटर, 250 से 400 सेंटीमेटर तक की यहां वर्षा होती है, यहां का टेंपरिचर क्या होता है, यहां का टेंपरिचर सामाने तो पर सम रहता है, समान रहता है, 25 डिगरी से 30 डिगरी और regular वर्षा होने की वज़ें यहां सदा बाहर वन विक्सित हो चुते हैं, तो एक तिहाई वनों से धका हुआ है, एक तिहाई वनों से धका हुआ है, नेक कोशन देखें, मालाबार तट में सरवाधिक कौन से व्रक्ष पाए जाते हैं, तो वो है नारियल के व्रक्ष, नारि पड़, एबोनी, सिन कोना, सागवान, रोजबोडादी के व्रक्ष भी यहां पाए जाते हैं, यह उन्नत कृसी छेत्र है, क्योंकि यहां पर पानी की कोई कमी नहीं है, उपजाव भूमी है, उपजाव जो कांप और दोमेट मिल्टी के छेत्र हैं, यहां बहुत अचीव ह यहां पर किसी जो होती है, काली मिर्च है, लोंग है, लाइची है, और अन्हें बहुत सारे मसालों कि यहां करसी की जाती है, और यहां मैदानी बागों में नारियल, सुपारी और काजो भी बहुत मात्रा में पैदा होता है, नेक कोईशन देखिए, पश्चमी घाट के पह पहाडी छेत्रों में किसके उद्धान किये जाते हैं, तो देखिए, जब पहाडी छेत्रों की बात है, तो आपको जलवाई उको समझना होगा, यहां पर पानी बहुत मात्रा में आ रहा है, ठीक है, पहाडी छेत्र भी है, क्योंकि तटी छेत्र के जो पूर्वी भागे हो कैसे हैं, पहाडी छेत्र हैं, तो ऐसी छेत्रों के इस्थिति में क्या होगा, हम क्या होगेंगे, चाय, कॉफी और रवर्ड जैसे जो फसले हैं, उनका उत्पादन करते हैं, तो आपको इसकी इस्थिति से ही पता लग रहा है, यहां पर कौन-कौन सी फसले होगा है, यहां पर सामने तोर पर की जाती है, मश्री पकरना भी यहां का मुख्य वेवसा है, क्योंकि समुद्र बिल्कुल पास में आता है, यहां नदियों का बाव बहुत तेज होता है सामने तोर पर, तो यहां पर जल्विद्धु दुद्पादन और सिचाई के लिए बांध भी काभी मा पाए जाते हैं, तो कौन से पाए जाते हैं, यहां पर जो है, आन्वी खनी जादातर पाए जाते हैं, मोनोजायड, जिर्कन, थोर्यमादी पाए जाते हैं, जो भीतरी भागों में देखें तो चीनी, मिट्टी, चूना, पत्र और गार्गेट, गार्नेट और बगएरा पएा जाता है नेक कॉस्टिन देखी मालाबार तट में मुख्य बंदरगाह कौन से हैं कोजी कोड है कोची हो गया अलेप्ती और त्रवननत पुरं यह क्या है मालाबार तट के मुख्य बंदरगाह छेदरहें तो आपको इसी के साथ ये इसका last question था और इस chapter का भी last question था तो मिलते हैं next chapter next class के साथ तब तके लिए thank you